ओम श्री परमात्मने नम्हा, ओम नम्ह शिवाय श्री शिव महापुराण रुत्र सहिता, खंड पाच, अध्याय 6, 7 और 8 देवों का शिवजी के पास जाकर उनका इस्तवन करना, शिवजी के त्रपूर वद के लिए उद्यत ना होने पर ब्रह्मा और विश्णु का उन्हें समझाना, विश्णु के बतलाए हुए शिव मंत्र का देवों द्वारा देथा विश्णु द्वारा जब करना, और शिव पुर्वासियों सहित उस दैत्यराज की बुध्धी विशेश रूप से मोहाच्छन हो गई तब उसके बाद कौन सी घटना घटी विभू वैसारा वृतांत बर्णन कीजिये। सनत कुमार जी ने कहा महरशे जब तीनों पुरों की पूर्वोक्त दशा हो गई दैत्यों ने शिवा आच्चन का परित्याग कर दिया संपूर्ण स्री धर्म नश्ट हो गया और चारों और दुराचार फैल गया तब भगवान विश्णू और ब्रह्मा के साथ सब देवता कै जलाश परवत पर गए और सुंतर शब्दों में शिव की स्तुति करने लगे महेश्वर देव आप परमोद क्रिष्ट आत्म बल से संपन्ध हैं आप ही स्रिष्टी के करता ब्रह्मा पालक विश्णू और संहरता रुद्र हैं पर अब ब्रह्म स्वरूप आपको नमस्कार ह यो महादेव जी का इस्तवन करके देवों ने उन्हें साश्टांग प्रणाम किया फिर भगवान विश्णू ने जल में खड़े होकर अपने स्वामी परमेश्वर शिव का मन ही मन स्मरण करके तनमय हो दक्षणा मूर्ती के द्वारा प्रकटित रुत्र मंत्र का डेढ करो करते रहे देवों ने कहा प्रभो आप समस्त प्राणियों के आत्म स्वरूप कल्यान करता और भक्तों की पीड़ा हरने वाले हैं आपके गले में नीला चिन है जिससे आप नील कंठ कहलाते हैं आप चिद्रूप एवं प्रचेता हैं आप रुद्र को हमारा प्रणाम है अस सदा से आप ही हमारी गती हैं और आप ही सर्वदा हम लोगों के वंदनी हैं आप सब के आदी हैं और आप ही अनादी भी हैं आप ही आनंद स्वरूप अव्याय प्रभू प्रकृति पुरुष के भी साक्षात स्रिष्टा और जगदीश्वर हैं आप ही रजोगुण आश्रे से ब्रह्मा विश्व और रोद्र होकर जगत के करता भरता और सहारक बनते हैं। आश्रे से ब्रह्मा विश्व और संत जन कहते हैं। आश्रे से ब्रह्मा विश्व और से ब्रह्मा विश्व और संत जन कहते हैं। अनुपमे और करोणों सूरियों के समान प्रभावशाली हैं। आपको हम चारों और से दंडवत प्रणाम करते हैं। विश्वाराथे आदि अन्तशून चबीसमे तत्व नियाम करते तथा समस्त प्राणियों को अपने अपने कार्यों में प्रभृत करने वाले आपको हमारा सब और से प्रणाम है। आप प्रक्रती के भी प्रवर्तक सब के प्रपिता मह और समस्त शरीरों में व्याप्त हैं। इसलिए देवता, असुर, ब्रहाम्मन, अन्यान, स्थावर, जंगम भी आपकी ही स्तुती करते हैं। शंभो, त्रिपुर्वासी दैत्यों ने हमें प्राह, नश्ट सा कर डाला है। अता आप शीग्री उन असुरों का विनाश करके हमारी रक्षा कीजिए। क्योंकि देव बलब, हम देवों के एक मात्र आप ही गती हैं। परमेश्वर, इस समय वे आपकी माया से मोहित हो गए हैं। अता प्रभो, वे भगवान विश्णु द्वारा बताई हो युक्ति के चक्र में फसकर, सारा धर्म, कर्म छोड़ बैठे हैं। भक्त वत्सल हमारे सौभागिवश, इस समय उन दैत्यों ने संपूर्ण धर्मों का परित्याग कर दिया है। और नास्तिक शास्त्र का आश्रे ले रखा है। शेरणदाता, आप सदा से देवताओं का कारे करते आए हैं। इसलिए आज भी हम लोग आपके शरणापन हुए हैं। अब आपकी जैसी इक्षा हो, वैसा कीजिए। सनत कुमार जी कहते हैं मुनिवर, इस प्रकार महेश्वर का इस्तवन करके देवगण दीन भाव से अंजली बांध कर सामने खड़े हो गए। उस समय उनके मस्तक जुके हुए थे। इस प्रकार जब सुरेंद्र आदी देवों ने महेश्वर की स्तुती की और विश्णू ने इशान संबंधी मंत्र का जाप किया, तब सर्वेश्वर भगवान शिव पसंद हो गए और व्रिश पर सवार हो वहीं प्रकट हो गए। उस समय पार्वती पती शिव का मन प्रसन था, उन्होंने नंदीश्वर की पीट से उतर कर विश्णू का अलंगन किया और फिर वे नंदी पर हाथ टेक कर खड़े हो गए और संपून देवताओं की और कृपा भरी द्रश्टी से देख कर गंभीर वानी में श्री हरी से बो शिव जी ने कहा देव श्रेष्ट उन अधर्म निष्ठ दैत्यों के तीनों पूरों को मैंनाष्ट कर डालूंगा, इसमें संशय नहीं है, पर अंतु वे महा दैत्य मेरे भक्त थे और उनका मन सुद्रण रूप से मुझ में लगा रहता था अता यद्य पि इस समय उन्होंने वी आजवर्ष उत्तम धर्म का परित्याग कर दिया है, तथा पि क्या वे मेरे ही द्वारा मारने योग्य हैं, इसलिए जिन्होंने त्रिपुरवासी सारे दैत्यों को धर्म भरष्ट करके मेरी भक्ती से विमुख कर दिया है, वे विश्णु अत्वा अन्य कोई ही उन्हें क्यों न मारते मुनीश्वर शंभू के ये वचन सुनकर उन समस्त देवताओं का तथा श्री हरी का भी मन उदास हो गया जब स्रिष्टी करता ब्रह्मा ने देखा कि देवताओं और विश्णु के मुख पर उदासी चा गई है तब उन्होंने हाथ जोड़कर शंभू से कहना आरंब किया ब्रह्मा जी बोले परमेश्वर आप योग वेताओं में श्रेष्ट परब्रह्म तथा सदासे देवों और रिश्यों की रक्षा में ततपर हैं अता पाप आपका इस पर्ष नहीं कर सकता साथ ही आपके आदेश से ही तो उन्हें मोह में डाला गया है इसके प्रेरक तो आप ही हैं इस समय अवश्य ही उन्होंने अपने धर्म का परित्याग कर दिया है और वे आपकी भक्ती से विमुख हो गये हैं तथा पी आपके सिवा दूसरा कोई उनका वध नहीं कर सकता देवों और रिशियों के प्राण रक्षक महादेव साधूं की रक्षा के लिए आपके द्वारा उन्हेच्छों का वध उचित है आप तो राजा हैं अता राजा को धर्मानुसार पापियों का वध करने से पाप नहीं लगता इसलिए इस काटे को खाड़ कर साधू ब्रह अमणों की रक्षा कीजिए ये राजा यदि अपने राज तता सर्वलोकाधी पत्ते को स्थिर रखना चाहता हो तो उसे अपने राज में एवं अन्यत्र भी ऐसा ही व्यभार करना चाहिए इसलिए आप देवगणों की रक्षा के लिए उद्यत हो जाईए विलंभ मत कीज देव देवेश बड़े-बड़े मुनीश्वर यग्य संपूर्ण वेद शास्त्र मैं और विष्णुभी निश्चे ही आपकी प्रजा है प्रभो आप देवताओं के सार्व भौम समराट है ये श्री हरी आदि देव गनत था सारा जगत आपका ही कुटुम्भ है अजन्मा देव श्री हरी आपकी युवराज है और मैं ब्रह्मा आपका पुरोहित हूँ तथा आपकी आग्या का पालन करने वाले शक्र राजकारे संभालने वाले मंत्री है सरवेश अन्य देवता भी आपके शासन के नियंत्रण में रहकर सदा अपने अपने कारे में तत्पर रहत यह बिल्कुल सत्य है सनत कुमार जी कहते हैं व्यास जी ब्रह्मा की यह बात सुनकर सुर्पालक परमेश्वर शिव का मन प्रसन हो गया तब उन्होंने ब्रह्मा जी से कहा शिव बोले ब्रह्मन यदि आप मुझे देवताओं का समराट बतला रहे हैं तो मेरे पास उस पद के योगे कोई असी सामगरी तो है नहीं जिससे मैं उस पद को ग्रहन कर सकूँ क्योंकि ना तो मेरे पास कोई महान दिव्यरत है ना उसके उपयुक्त सारत ही है और ना संग्राम में विजय दिलाने वाले वैसे धनुशबान ही हैं जिनें लेकर मैं मनो योग पूर्वक संग् काम में उन प्रबल दैत्यों का वध कर सकूँ यों कहकर वे चुप हो गए परंतु शिवजी को शीगर प्रस्तोत होते ना देखकर समस्त देवता कश्यपादी रिशी अत्यंत व्याकुल तेथा दुखी हो गए तब भगवान हरी ने उनसे कहा भगवान विश्णु बोले देवों तथा मुनियों तुम लोग क्यों दुखी हो रहे हो तुम्हें अपने सारे दुख का परित्याग कर देना चाहिए अब तुम सब लोग आधर पूर्वक मेरी बात सुनो देवगण तुम ही लोग विचार करो कि महान पुरुषों की आराधना सुख साध्य नहीं हो मैंने ऐसा सुना है कि महादाराधन में पहले महान कष्ट जेलना पड़ता है पीछे भक्त की द्रड़ता देखकर इष्ट देववश्य प्रसन होते हैं परन्तु शिवतों समस्त गणों की अध्यक्ष तथा परमेश्वर हैं ये तो आशुतोष ही ठेरे अता पहले ओम का उ चारण करें उसके बाद दो बार कुरू का प्रयोग करके फिर शिवाय नमा ओम जोड़ दें ऐसा करने से ओम नमा शिवाय शुभम शुभम कुरू कुरू शिवाय नमा ओम यह मंत्र बनता है बुद्धि विशारदों यदि तुम लोग शिव की प्रसनता के लिए इस मंत्र का पुनह एक करोड़ जब करोगे तो शिव जी अवश्य तुम्हारा कार्य पून करेंगे मुने प्रभाव शाली श्री हरी ने जब यो कहा तब सभी देवता पुनह शिवाराधन में लग गए तत पश्यात श्री हरी भी देवों तता मुनियों के कार की सिध्धी के हेतु शि पन हो बारम बार शिव शिव यो चारण करते हुए एक करोड़ जब करके सामने खड़े हो गए इसी समय स्वयम साक्षात शिव पूर्वोक्त स्वरूप धारणा करके प्रकट हो गए और यो कहने लगे शिव जी बोले हरे ब्रह्मन देवगन तथा उत्तम ब्रत का पालन कर आने वाले मुनियों तुम लोगों ने इस जब से मैं प्रसन हो गया हूँ अथा अब तुम लोग अपना मनो वांचित वर माग लो देवताओं ने कहा देवादी देव कल्यान करता जगदीश्वर यदि आप हम पर प्रसन है तो देवों की विकलता का विचार करके शीगरी त्रिपूर का साहार कर दीजिए परमेश्वर आप दीन बंदू तथा क्रपा की खान है आपने ही सदा से हम देवताओं की बारम बार विपत्तियों से रक्षा किये अता इस समय भी आप हमारी रक्षा कीजिए सनत कुमार जी कहते हैं ब्रह्मन तब ब्रह्मा और मन प्रसन हुए और पुना इस प्रकार बोले महेश्वर ने कहा अहरे ब्रह्मन देवगन तथा मुनियों अब त्रिपूर को नश्ट हुआ ही समझो तुम लोग आदर पूर्वक मेरी बात सुनो और उसकी अनुसार कारे करो मैंने पहले जिस दिव्यरत्र सारती धनोश और उत्तम बान को अंगीकार किया है वह सब शीगरी तयार करो विश्णो तथा विधे निश्य ही तुम दोनों त्रिलोकी के अधिपती हो इसलिए तुम्हे चाहिए कि मेरे लिए प्रैत्न पूर्वक समराट के योगे सारा उपकरन प्रस्तुत कर दो तुम दोनों सृष्टी क सजन और पालन कार में नियुक्त हो अतात्रिपुर को नश्ट हुआ समझ कर देवताओं की सहायता के लिए यह कार अवश्य करो यह शुभ मंत्र जिसका तुम लोगों ने जब किया है महान पूर्ण में तथा मुझे प्रसन करने वाला है यह भुक्ती-मुक्ती का दाता पूर्ण कामनाओं का पूरक और शिव भक्तों के लिए आनंद प्रद है यह स्वर्ग कामी पुरुषों के लिए धन, यश और आयों की व्रद्धी करने वाला है यह निश्काम के लिए मोक्ष तथा साधन करने वाले पुरुषों के लिए भुक्ती-मुक्ती का साधक है ज जनत कुमार जी कहते हैं मुने पर मात्मा शिव की यह बात सुनकर सभी देवता परम प्रसन हुए और ब्रह्मा तथा विश्णु को तो विशेश आनंद प्राप्त हुआ। उस समय विश्व कर्मा ने शिव के आज्यानुसार विश्व के हित के लिए एक सर्व देव मय तथा परम शोभन दिव रत का निर्मान किया। ओम नमशिवाए शिवजी सदा सहाए।